नमस्कार, तो आज के वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे आप फ्लिपकार्ट के ऊपर अपना नया प्रोडक्ट सबमिट करें, कैसे आप प्रोडक्ट लिस्टिंग करें। हम ए टू जेड सारी चीज़ें आपको बताने वाले हैं, जिसमें से फाइव स्टेप्स में से सारी प्रोसेस कंप्लीट होती है। वो सारी चीज़ें हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है सतीश अवस्थी और आप देख रहे हैं लेवल अप। यहाँ पर हम आपके बिजनेस को स्केल अप करने में आपकी मदद करते हैं। तो सबसे पहले राइट कैटेगरी को चूज़ करना होगा। राइट कैटेगरी में जब हम जाएंगे आपका लिस्टिंग के अंदर ऐड न्यू लिस्टिंग करेंगे, उसके बाद हम सिंगल लिस्टिंग पे क्लिक करेंगे। उसके बाद सीधे अपने प्रोडक्ट की कैटेगरी, जो प्रोडक्ट आपका है सीधे आप सर्च कर लेंगे तो कैटेगरी ऑटोमेटिक ले लेगा, राइट। तो अभी हमें जो ऐड करना है वो है बर्ड हाउस, इसको हम ऐड कर लेते हैं। उसके बाद जैसे ये सर्च में आ जाता है तो मुझे देखना है किस नाम से हमें इसको सेल करना है, तो हम नाम डालेंगे। अगर वो अप्रूव होता है तो आप एलिजिबल होते हैं उस नाम से सेल करने के लिए। अब हम प्रोडक्ट इमेजेस ऐड करेंगे। तो प्रोडक्ट इमेजेस के लिए हम देखेंगे, इसके लिए कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं जिसका रेजोल्यूशन जो है हंड्रेड इस टू फाइव हंड्रेड होना चाहिए मिनिमम। इसके ऊपर आप कुछ भी डाल सकते हैं और जब आप इमेजेस ऐड करिएगा तो सारे स्पेसिफिकेशन आप पढ़ पढ़ सकते हैं। तो इसमें आप इमेजेस अपडेट कर देंगे। उसके बाद तीसरा जो है वो है आपका price, stock and shipping information. ये काफ़ी मैंडेटरी इन्फॉर्मेशंस हैं जो आपको डालनी है। एस के यू I D डालनी है। एस के यू I D कुछ नहीं है, आपका स्टॉक की यूनिट का I D है जिससे आप अपने प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई करते हैं। ये आपका इन हाउस होता है, इसका कोई स्टैंडर्ड प्रोसीजर नहीं है। उसके बाद आपको स्टेटस डालना है, वो एक्टिव डालेंगे। उसके बाद एम आर पी, जो प्रोडक्ट एम आर पी है वो डाल देते हैं। और फिर सेलिंग प्राइस, जिस प्राइस पे आप सेल करना चाहते हैं। और उसके बाद फुलफिलमेंट बाय सेलर, यानी आपके यहाँ से पिकअप हो रहा है स्टॉक। और उसके बाद प्रोक्योरमेंट टाइप जो है वो इन स्टॉक होगा। और उसके बाद एस एल ए जो होता है, आप कितने दिन में अपने प्रोडक्ट को रेडी टू डिस्पैच कर देंगे वो आपको अपडेट करना है। तो मैंने एक दिन डाल दिया है। और स्टॉक कितना है आपके पास प्रोडक्ट्स का वो हमने दस डाल दिया है। उसके बाद शिपिंग प्रोवाइडर तो फ्लिपकार्ट ही चूज़ करना है क्योंकि इनके पास यही एक ऑप्शन है। तो आप फ्लिपकार्ट नहीं चूज़ करेंगे तो आपको ये लिस्टिंग पास नहीं करेंगे। उसके बाद डिलीवरी चार्जेस आपको चेक करने हैं। अगर आप कस्टमर से डिलीवरी चार्जेस चाहते हैं तो आप अपडेट कर दीजिए। और उसके बाद आपको पैकेज डायमेंशन की डिटेल्स इसमें फिल कर देनी है। इसमें आपको लेंथ, विड्थ, हाइट वगैरह डालनी है, कितने वेट का है वो सारी अपडेट करनी। फिर एच एस एन जो कोड होता है, ये टैक्स कोड होता है हर एक प्रोडक्ट कैटेगरी के लिए, वो आपको चूज़ कर लेना है। कितने परसेंट टैक्सेस आपको लगते हैं वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपका कंट्री ऑफ ओरिजिन, कहाँ से आपका प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर हुआ है। फिर मैन्युफैक्चरर्स डिटेल पड़ेगी इसके अंदर, जहाँ से आपने प्रोडक्ट को आउटसोर्स किया है या जो भी मैन्युफैक्चरर है वो डालेंगे। उसके बाद आएगा पैकर डिटेल, इसको हमने इसलिए ब्लर कर दिया है क्योंकि ये हमारी जो है कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन है, इसलिए हम आपसे इसको शेयर नहीं कर सकते। तो हमने पैकर डिटेल में अपनी डिटेल डाल दी है जो जहाँ से प्रोडक्ट पिक होगा, और मैन्युफैक्चरर डिटेल में जहाँ से आपने प्रोडक्ट को आउटसोर्स किया है। तो इस तरीके से आप ये चीज़ें कर सकते हैं।
इसको कर देने के बाद जब हम सबमिट कर लेंगे तो हमें जो नेक्स्ट वाला जो प्रोसीजर है उस पर हम अपडेट करेंगे प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन। प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में जो भी चीज़ें हैं वो हम वन बाय वन अपडेट कर देंगे। ये आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड है सब कुछ, और जो भी जिस टाइप का नेचर ऑफ प्रोडक्ट है उससे रिलेटेड सारी चीज़ें आपको चूज़ करनी है। मैं फटाफट इसको फिल कर देता हूँ क्योंकि ये हर एक प्रोडक्ट के लिए अलग होगा, क्योंकि मैं जो अभी डाल रहा हूँ उसके हिसाब से ये है, और अगर हो सकता है आपको दूसरा प्रोडक्ट सेल करें तो उसके लिए आपको अपनी चीज़ें डालनी होंगी। उसमें जो जो चीज़ें जिस मटेरियल का बना हुआ है, माउंट टाइप, जैसे मेरे मामले में माउंट टाइप क्या है, वो सारी चीज़ें हैं। ये सब कर देने के बाद मैं सेव कर देता हूँ। और नेक्स्ट जो ऑप्शन है एडिशनल इन्फॉर्मेशन, एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो है वो ऑप्शनल है, आप चाहें तो फिल करें चाहें तो ना करें, लेकिन अगर फिल कर देंगे तो आपकी लिस्टिंग ऑप्टिमाइज़ मानी जाएगी और उसको सर्च में आने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो ज़्यादातर कोशिश कीजिए कि मैक्सिमम ऑप्शंस आप फिल कर दें, जैसे कि सर्च कीवर्ड वगैरह हो गया, जो प्रोडक्ट टाइप है, स्पेसिफिकेशंस हैं, डिस्क्रिप्शन है, डिटेल्स है, जो जो चीज़ें आपको आती हैं वो मैक्सिमम फिल कर देने की ज़रूरत होती है, जिससे कि जब भी आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी बंदा फ्लिपकार्ट में आकर के सर्च करता है तो आपके प्रोडक्ट मेक श्योर हो कि वो सर्च में टॉप पे दिखे। इससे आपकी सेल बूस्ट होगी और ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर्स आपको आने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इसलिए जितना मैक्सिमम हो सके उतना आप लिखें और जो स्पेसिफिकेशंस हैं उनको ज़रूर चेक कर लें। जैसे जो क्वेश्चन मार्क है उससे आप देख लेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा आपको कैसे कैसे डालना है। इस तरीके से हमने सारी इन्फॉर्मेशंस फिल कर दी हैं और अब हमें क्या करना है, क्वालिटी चेक के लिए भेजना है। सबसे पहले ये क्वालिटी चेक के लिए जाएगा, उसके बाद जब अप्रूव हो जाएगा आपका प्रोडक्ट तो आपका प्रोडक्ट जो है फ्लिपकार्ट के ऊपर दिखने लगेगा, स्टोर के ऊपर। तो इसमें लगभग 12 से 24 घंटे 48 घंटे लगते हैं। जिस जिस हिसाब से उनके पास वर्कलोड होता है उतने टाइम में आपके प्रोडक्ट को प्रोसेस कर देते हैं और कभी-कभी ज़्यादा टाइम लगता है। तो जैसा भी होगा आपको अपडेट आ जाएगा।
तो ये था आज का वीडियो, कैसा लगा? अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है डिजिटल मीडिया, इंटरनेट मार्केटिंग या ऑनलाइन बिजनेस से रिलेटेड, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।